रैपूर के 35 सित ग्रैंड हैथवे आफिस में ग्रैंड ग्रूप के चेर्मेन सरदार गुरुचरण सिंग होरा ने पूरे विधी विधान से भगवान गणेश की पूजार चना की पंडीत ने वैदिक रीती रिवास से भगवान गणपती को विराजमान करवाया इस मौके पर संस्था करमचारियों के साथ ग्रैंड ग्रूप के चेर्मेन स्री होरा ने आरती कर सबकी खुशाली की कामना की इस मौके पर चेर्मेन गुरुचरण सिंग होरा ने कहा कि शास्तों के अनुसार भगवान विनायक को सरप्रथम पुज नहीं माना जाता है उनके पुज अर्चना से सारे विग्न समाप्त हो जाते हैं विग्न हर्ता भगवान गणेश विराजमान हो चुके हैं राजधानी रायपूर में भी गणेश चतूर्थी पर घर से लेकर पंडालों तक भगवान गणेश विराजमान होए पूरी विदिविदान के साथ गजानन की पुजार चना कर उनकी स्थापना की गई इसी कड़ी में 35 स्थित Grand Hathway आफिस में भी Grand Groupe के चयरlavन गुचिरंज सिंग होरा ने पूरी विदिविदान से भगवान गणेश की पुजार चना की इस औरान चेयर्मेन होरा ने देश प्रदेश और जिले में खुशाली की कामना की गौर तलब है कि 300 साल बाद बने दुरलब संयोग में बुधवार को विग्र विनाशक गौरी नंदन श्री गनेश की घर घर स्थापना की गई है ग्रेंड ग्रूप के चेयर्मेन सरदार गुरुचरन सिंग होरा की मौजूदगी में 35 स्थित ग्रेंड हैथवे आफिस में भी पूरे वैदिक रिती रिवास से भगवान गलपती को विराजमान कराया गया है इस मौके पर संस्था के करमचारियों के साथ ग्रेंड ग्रूप के चेयर्मेन गुरुचरन सिंग होरा ने पूजा अर्चना कर आरती उतार कर देश प्रदेश और जिले की खुशाली की कामना की इस मौके पर गुरुचरन सिंग होरा ने कहा कि शास्त्रों की अनुसार भगवान विनायक को सरप्रत्थम पूजा जाता है उनकी पूजा अर्चना से सारे विग्न समाप्त हो जाते हैं पंडरे कायले में भी भगवान करपती विराजमान कराये गया है वे इस मौके पर सभी कर्मियों की सुख समरिद्धी की काम ना करते हैं आज पूरे देश में और पूरी दुनिया में गणेश चतुर्थी का अपर धुंधाम से मनाया जा रहा है और हमारे कारेले में भी सभी हमारे साथियों के साथ, सभी हमारे अधिकारी कर्मचारियों के साथ गणेश जी की इस्थापना की गई और इस्थापना उपरांत आरती पूजा परशाद और ये लगातार पूजा का करम विशरजन तक चलता रहेगा भगवान गणेश जी की स्तुती पहली बार स्तुती करने से सास्त्रों में कहा गया कि गणेश जी के बिना कोई भी पूजा संभाव नहीं है तो ये बहुत बड़ा एक तिवहार है और सबको मैं गणेश चतुती की बहुत बहुत शुक्त काम है बहराल पूरे दस दिनों तक विगन हर्ता भगवान गणेश विराजमान रहेंगे बियो रिपोर्ट ग्रैन नियूज